हिंदी सिनेमा बिना हीरो के अधूरा ही माना जाता है यहां की अधिकांस फिल्में नायक परधान ही होती है तुम लोग मुझे ढून रहा है और मैं तुम्हारा यहां इंतजार कर रहा हूँ बॉलिवुड में सुर्वात से अब तक सैकड़ो अभिनिता आये और गए मगर यदि बॉलिवुड के आज तक के सबसे ज़्यादा खूबसूरत वा हैंडसम हीरो की बात आती है तो अधिकतर फिल्मी पंडित एक ही नाम की तरफ इसारा करते हैं धर्मेंद्र धर्मेंद्र का जनम 8 दिसंबर 1935 को पंजाब में लुधियाना के गाउं साहनेवाल में हुआ था 15 साल की उम्र से ही किशोर धर्मेंद्र फिल्मों के दीवाने थे 1929 की आई सुपर हिट हिंडी फिल्म दिल लगी उन्होंने 40 से ज्यादा वार देखी थी स्कूल जाते जाते उनके पाउं कब सिनेमा घर पहुँच जाते थे पता ही नहीं चलता था 1954 में सिर्फ 19 वर्स की आयू में उनका व्यूहा प्रकास कोर से हो गया था 1958 में फिल्म मैगजिन फिल्म फेयर के एक स्टार कॉंटेस्ट में धर्मेंदर विजय हुए और मुंबई पहुच गए कंटेस्ट की सर्तों के मुताबिक विजय धर्मेंदर को एक फिल्म के लिए साइन किया जाना था मगर दुर्भाग्या से वो फिल्म बनी नहीं और निरास धर्मेंदर अपने सपने को पूरा करने के लिए संघर्स में लग गए निर्माता निर्देशक अर्जुन हिंगोरनी ने आखिरकार उन्हें पहला प्रेक दिया और 1960 में उनकी पहली फिल्म आई दिल भी तेरा हम भी तेरे फिल्म तो ज्यादा नहीं चल पाई और संघर्स जारी रह 1963 में आई विमल राय की फिल्म बंदिनी ने उन्हें पहचान दिलाई मगर 1966 में आई ओपी रहलन की फिल्म फूल और पत्थर ने काम्याबी के जंडे काड़ दिये फिल्म के एक दिश्चे में धर्मेंदर पहली बार बिना कमीज के नजर आए हश्ट पुष्ट और मांसल शरीर के धर्मेंदर के बदन की खुबसूरती की चर्चा होने लगी धर्मेंदर बड़े इश्टार बन गए 1964 में आई सुपर हिट फिल्म आई मिलन की बेला में धर्मेंदर राजिंदर कुमार के सामने खलनायक के रूप में नजर आए मगर धर्मेंदर को लोगों ने हीरो जैसा ही रुत्पा दिया 1968 में आई रामन सागर की फिल्म आँखे ने इतिहास रच दिया धर्मेंदर बॉली वुट के ही मैन कहे जाने लगे और धर्मेंदर की गणना बॉली वुट के टॉप तीन में होने लगी उसी दोर में अमेरिका की प्रतिष्ठित सिने मैच चीन ने धर्मेंदर को दुनिया के सबसे सुन्दर हीरो में से एक बताया 1979 में रिशिकेस मुकर जी की फिल्म सत्यकाम में धर्मेंदर ने अपने अभिनय का लोहा मनवा दिया मेरे नियाद है वो दिन आजादी से पहले हम क्या क्या सबने देखते थे तब तो ये नाज था कि हम अंग्रेश के साथ लड़ रहे हैं जब सब को उमीद थी कि सर्वसेष्ट अभिनेता का हर पुरुसकार धर्मेंदर जीतेंगे तब फिल्म फेर से लेकर राश्ट्रिय पुरुसकारों में धर्मेंदर की उपेक्सा ने सभी को अचरज में डाला हैरत की बात तो ये है कि अगले पचास वसो तक हर अवार्ड सेर्मोनी में धर्मेंदर की उपेक्सा ही होती रही 1970 में धर्मेंदर पहली बार हेमा मालिनी के साथ तुम हसीन मै जवां फिल्म में नजर आए और उसके बाद धर्मेंदर और हेमा मालिनी की जोड़ी भारत के इतिहास की सबसे सफल फिल्मी जोड़ियों में से एक बन गई 1970 में जीवन मृत्यू और 1971 में मेरा गाउं मेरा देश ने जबरदस्ट सफलता हासिल की 1972 में राजा जानी सीता और गीता सुपर हिट हुई 1973 में एक ऐसा समय भी था कि सिनेमा हौलो में धर्मेंदर की पाँस सुपर हिट फिल्में एक साथ चल रही थी जुगनू, यादों की बारात, कहानी किस्मत की, लोफर और जील के उसपार 1974 में हिमा मालनी के साथ दोस्त तथा पत्थर और पायल सुपर हिट रही 1975 में आई सोले फिल्म तो आज तक भी किद्वन्ती बनी हुई है इसी साल आई प्रतिग्या वा चुपके चुपके ने भी नए आयाम बनाए आज बॉली वुड में अक्से कुमार की कॉमेडी के फैन युवा दर्सकों को प्रतिग्या में धर्मेंदर द्वारा की गई एक्स्ट्रा ओर्डनरी कॉमेडी को जरूर देखना चाहिए धर्मेंदर की ही मैन की इमेज का आलम ये था कि 1976 में आई उनकी एक फिल्म मा के एक द्रिश्य में धर्मेंदर शेर से लड़ते नजर आए और उन्होंने किसी बाडी डबल का इस्तेमाल नहीं किया 1976 में चरस तो 1977 में धर्मवीर चाचा भतिजा और ट्रीम गल ने टिकट खिर्की पर तहल का मचा दिया 1978 में आजाद, 1989 में करतब्य, 1980 में राम बलराम और 1981 में कातिलों के कातिल सुपरहिट रहे 1982 में राजपूत, कजब, बगावच जैसी फिल्मों ने धर्मेंदर की उंचाईयों को बनाए रखा हैरत की बात तो ये है, 1966 से 1982 के इन पंदरा सालों में पहले राजस खन्ना तथा बाद में अमिता बच्चन के सुपर स्टार डम वाली आंदी में कई बड़े नाम उड़ गए थे मगर सिर्फ धर्मेंदर थे जो जमे रहे, खड़े रहे उस दोर में जब दक्सिन के फिल्म सितारों के फैन कलब होते थे तब हिंदी सिनेमा में उत्तर भारत में सिर्फ एक ही फिल्म सितारा था जिसके फैन कलब थे और वो थे धर्मेंदर 1980 में धर्मिंद्र ने हेमा मालनी से दूसरा विवा किया मगर अपनी पहली पत्नी और परिवार नहीं छोड़ा बड़े वेटे सनी दियोल को उन्होंने 1983 में बेताव फिल्म से लॉंच किया और सनी दियोल भी एक बड़े अभिनीता बन गए लेकिन इसके साथ उनकी खुटकी फिल्मों का सफर भी अभी थमा नहीं था 1985 में गुलामी, 1987 में हकुमत और आग ही आग सुपर हिट रहे 1945 में उन्होंने अपने छोटे बेटे बबी दियोल को बरसाथ फिल्म से लॉंच किया 2007 में आई फिल्म अपने में वो अपने दोनों बेटों सनी व बॉबी के साथ नजर आए उसी साल आई चौनी कद्दार में भी धरमेंदर ने अपनी चाप छोड़ी हेमा मालीनी से उनकी बेटी इश्या देउल भी कुछ फिल्मों में नजर आई 2019 में धरमेंदर के पोते सनी देउल के पुत्र करण देउल भी पल पल दिल के पास नाम की फिल्म में हीरो के रूप में इस्थापित होए और इस तरह से देउल परिवार की तीसरी पीडी भी बॉली वुड में नजर आ गई अपने पूरे करियर में धरमेंदर ने फिल्मी सफर के अलावा उस से अलग ऐसी भी मिसालें पेस की हैं जिसके बारे में अधिकांस लोग नहीं जानते बॉली वुड में कई ऐसे जरूरतमन तक्निश्यन वा कलाकार रहे हैं जिनके मरने के बाद उनकी विद्वाओं को धरमेंदर ने ता उम्र मासिक रकम उनके घर तक पहुचाई भारत के एसे आडवा ओलंपिक में पदक जीतने वाले खिलाडियों को भी धरमेंदर ने कई बार कैस इनाम दिये आज भले ही धरमेंदर वृद्ध हो चुके हैं मगर सच यह है कि धरमेंदर जैसा खूपसूरत अभीनेता बॉली वृड में ना तो कभी आया है और शायद ही फिर कभी आएगा अरे वा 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 तु मेरा सचा यार है एक यार ही यार के दिल की बाद जान सकता है